Lotus Ayurveda India में आपका स्वागत है। मैं हूं उत्पल चौधरी। गर्मियों में धूप और पसीने के कारण त्वचा में संक्रमण हो जाता है। त्वचा लाल हो जाती है, छोटे-छोटे दाने नजर आने लगते हैं, त्वचा में जलन महसूस होती है, हल्की सूजन भी नजर आती है। ये ghamori या heat rashes के लक्षण हो सकते हैं। वैसे तो ghamoriya कुछ समय में ठीक हो जाती हैं, लेकिन प्रेगनेंसी में heat rashes की समस्या हुई है तो इलाज में समय लग सकता है। प्रेगनेंसी के दौरान इम्यूनिटी कमज़ोर हो जाती है, ऐसे में संक्रमण को ठीक होने पर सामान्य से ज़्यादा वक्त लग सकता है। प्रेगनेंसी में दवाओं के सेवन, हार्मोनल असंतुलन, साफ सफाई की कमी के कारण heat rashes की समस्या हो सकती है। प्रेगनेंसी में heat rashes का इलाज करने के लिए कुछ आसान घरेलू उपायों की मदद ली जा सकती है। इन उपायों के बारे में मैं आपको बता रहा हूं। घमौरियों का इलाज आप कर सकते हैं नीम की पत्तियों से। कैसे, आपको बताता हूं। नीम की पत्तियों में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं। घमौरियों का इलाज करने के लिए नीम की पत्तियों के पेस्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। नीम की पत्तियों को धोकर उसे पीस लें। जो पेस्ट तैयार हो उसे प्रभावित हिस्से पर लगाएं। कुछ समय पेस्ट लगाकर छोड़ दें, फिर ठंडे पानी से त्वचा को धो लें। नीम की पत्तियों को पानी के साथ उबालकर टोनर तैयार कर सकते हैं। इस टोनर को फ्रिज में रखें। बाहर से घर आकर के टोनर को चेहरे, गर्दन, हाथ पैर, गर्दन व अन्य हिस्सों पर छिड़कें। इससे खुजली और दोनों से दानों से राहत मिलेगी। दूसरा है, प्रेगनेंसी में heat rashes की समस्या दूर करने के लिए दही का इस्तेमाल करें। दही में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं। दही को ghamori वाले स्थान पर लगाकर छोड़ दें और दो मिनट बाद त्वचा को साफ पानी से धो लें। दही को दिन में दो बार लगा सकते हैं। दही को डाइट में शामिल करने से भी घमौरियों की समस्या दूर हो सकती है। आप छाछ पी सकते हैं, दही खा सकते हैं। तीसरा तरीका है, घमौरियों का इलाज करने के लिए गर्मियों में खीरे का इस्तेमाल करें। खीरे में त्वचा को ठंडक पहुंचाने के गुण होते हैं। खीरे की मदद से त्वचा में जलन, खुजली और रेडनेस दूर करने में मदद मिलेगी। ghamori का इलाज करने के लिए खीरे के पतले स्लाइस काट लें। खीरे के टुकड़ों को फ्रिज में रख दें, फिर खीरे को प्रभावित क्षेत्र में लगाएं। दिन भर में दो बार इन उपायों को आप कर सकते हैं।
अगला है, प्रेगनेंसी में हीट रैशेज या घमौरियों का इलाज करने के लिए आलू का इस्तेमाल करें। आलू की पतली स्लाइस काट लें। आलू की स्लाइस को फ्रिज में रख दें। ठंडी स्लाइस को ghamori वाले हिस्से पर लगाएं। इस प्रक्रिया को दिन में दो से तीन बार दोहराएं। घमौरियों के कारण होने वाली जलन या चुभन से छुटकारा पाने के लिए आलू का रस फायदेमंद होता है। आलू के पेस्ट को भी हीट रैशेज पर लगा सकते हैं। अगला है, एलोवेरा का ताज़ा जेल निकालें और उसे आइस क्यूब ट्रे में डालकर जमने के लिए फ्रीजर में रख दें। एलोवेरा जेल में एंटी फंगल और एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं। इन्फेक्शन का इलाज करने के लिए एलोवेरा जेल फ़ायदेमंद होता है। एलोवेरा से बनी ठंडी क्यूब्स को फ्रीजर से निकालकर त्वचा पर लगाएं। घमौरियों को ठंडी क्यूब्स रखने से आराम मिलेगा, साथ ही जलन और सूजन से भी आपको छुटकारा मिलेगा। तो यह था हमारा आज का वीडियो। आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की घंटी है उसको बजा दें, जिससे हमारे आने वाले सभी वीडियो सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद।